YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
हरियाणा कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता बालमुकुंद शर्मा ने कहा कि अगर हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनती है तो अशोक तंवर प्रदेश के सीएम होंगे। Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत में कांग्रेस प्रदेश प्रवक्ता ने क्या कुछ कहा है, आइए सुनाते हैं आपको।
2019 के चुनाव करीब हैं और हरियाणा की तीनों ही पार्टियाँ चुनावी तैयारियों में जुटी हैं। इस वक्त कांग्रेस किस तरह की तैयारियाँ कर रही है, ये जानेंगे हरियाणा कांग्रेस के प्रवक्ता बालमुकुंद शर्मा जी से। शर्मा जी 2019 को लेकर तैयारियाँ क्या हैं और आप लोगों की ओर से सीएम पद का उम्मीदवार कौन हो सकता है?
देखिए, आदरणीय अशोक तंवर जी हमारे प्रदेशाध्यक्ष हैं, उनके नेतृत्व में कांग्रेस युद्ध स्तर पर पूरे हरियाणा में लगी हुई है और जनता के आशीर्वाद से, हाई कमान के आशीर्वाद से आदरणीय डॉक्टर अशोक तंवर ही प्रदेश के कांग्रेस के चीफ मिनिस्टर होंगे और इसी विश्वास के साथ प्रदेश में हम दिन रात लगे हुए हैं, भ्रमण करे हुए हैं। डॉक्टर अशोक तंवर जी के नेतृत्व में पूरी कांग्रेस एकजुट है, मजबूत है। बाकी लोग कांग्रेस के अपने स्तर पर कांग्रेस को मजबूत करने के लिए लगे हुए हैं, लेकिन कांग्रेस अशोक तंवर के नेतृत्व में
अभी बालमुकुंद शर्मा जी, आपने कहा कि हाईकमान के आशीर्वाद से ये दस जनपद से आशीर्वाद कब मिला, इसको लेकर तो स्थिति क्लियर नहीं की गई दिल्ली से।
नहीं मिला हुआ है। चार साल से अशोक तंवर एक एक गली कूचा, एक एक दरवाजे पर दस्तक दी है कांग्रेस के लिए। आदरणीय सोनिया गांधी जी का भी आशीर्वाद उन्हें मिला। अशोक तंवर जी, उसके बाद राहुल गांधी जी प्रदेश राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, पहली नियुक्ति उनकी कलम से अशोक तंवर की हुई है, उन्होंने दोबारा रिपीट किया है। तो ये एक संदेश है आम सब कांग्रेसी जनों के लिए भी और प्रदेश की जनता को कि वे उनके नेतृत्व में कांग्रेस चुनाव लड़ेगी। ये तो साफ स्पष्ट झलक है। अशोक तंवर जी को लगातार दूसरी बार अध्यक्ष बनाया है राहुल जी ने और उससे पहले तीन साल तक वो चार साल तक अध्यक्ष रहे। सोनिया जी का आशीर्वाद उनके साथ रहा है। पिछले चुनाव में भी उन्होंने अपने
ठीक है, अभी आपने कहा कि उनकी अगुवाई में चुनाव लड़ा जाएगा, बहुत सारे जगहों पे जा रहे हैं, कुछ हर गली कूचे में जा रहे हैं, तो भजन लाल को बनना था उस वक्त जब भूपेंद्र सिंह हुड्डा को बनाया गया पहले कार्यकाल में। अगर प्रदेशाध्यक्ष होने के नाते सीएम बन जाते हैं बिना औपचारिक घोषणा के, तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा कैसे बने उस वक्त?
नहीं, मैंने आपको कहा ना, ये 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 मैं पैमाना तय नहीं किया मैंने कि भाई प्रदेशाध्यक्ष ही अध्यक्ष मुख्यमंत्री बनेंगे, लेकिन अशोक तंवर जी को जिस तरीके से रिपीट किया गया राहुल जी ने, युवा टीम।
आपका बातचीत करने के लिए। तो अब कांग्रेस की ओर से बड़ी बात तो ये आ गई है, बालमुकुंद शर्मा ने बड़ा, बड़ी बात ये कही है, बड़ा बयान ये दिया है कि अशोक तंवर की अगुवाई में चुनाव लड़ा जाएगा, सीएम भी बनेंगे। अब कांग्रेस के अंदर से ही क्या बातें निकलकर सामने आती हैं इस बयान के बाद, ये देखना होगा।